फाउंडेशन में सरिया बांधने से पहले हो जाइए सावधान, नहीं तो हो जाएगा लाखों का नुकसान। क्या ये वाला फाउंडेशन जाल घर को बना देगा फौलाद, या फिर इससे भी चल जाएगा काम? पूरी जानकारी के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। जी हाँ दोस्तों, यदि आप घर का फाउंडेशन बना रहे हैं तो आपको इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि फाउंडेशन के लिए कौन सा steel जाल सबसे बेस्ट है। बिल्कुल प्लेन वाला steel जाल बनाने में फ़ायदा है या फिर कुछ इस तरीके से जो यल की तरह बेंड रहता है, मुड़ा रहता है, इसको बनाने में फ़ायदा है। इस वीडियो में हम आपको दोनों का कंपेयर करते हुए पूरी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। बस आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, जिससे आपको पूरी जानकारी हो सके कि भाई साहब किसको बनाने में ज़्यादा फायदा है। तो सबसे पहले यदि हम प्लेन फाउंडेशन steel जाल की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इस steel जाल को बनाने के लिए सिंपली कुछ इस तरीके से लेंथ के हिसाब से फाउंडेशन की steel को माप कर काट लिया जाता है। तो तीन फीट की लंबाई में steel को काटने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं कि steel के ऊपर steel रखकर थोड़ी थोड़ी दूरी पर बेंडिंग वायर से बांध दिया जा रहा है। हम आपको आगे ये भी बताएंगे कि एक steel से दूसरे steel के बीच की डिस्टेंस कितनी रखनी चाहिए। तो सभी steel को थोड़ी थोड़ी दूरी पर बांधने के बाद आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से फाउंडेशन जाल बनकर तैयार हो जाता है। और इस फाउंडेशन जाल को कुछ इस तरीके से हम फाउंडेशन की तली में लगाकर इसी के ऊपर कॉलम को फिक्स कर देते हैं और बाद में इसकी कंक्रीटिंग कर देते हैं और हमारा फाउंडेशन बनकर तैयार हो जाता है। नेक्स्ट यदि हम दूसरे टाइप के फाउंडेशन जाल की बात करें तो चलिए देख लेते हैं कि इसको किस तरीके से बनाते हैं। तो इस फाउंडेशन जाल की खास बात ये होती है कि आप देख सकते हैं कि ये साइड से बिल्कुल एल शेप में ऊपर की तरफ उठा होता है। और इसको बनाने के यदि हम प्रोसीजर की बात करें तो सबसे पहले लेंथ के अकॉर्डिंग, यानी कि जितनी लंबाई में हमें फाउंडेशन रखना है उसी के अकॉर्डिंग सरिये को कट कर लिया जाता है। सरिये को कट करने के बाद दोनों किनारों को कुछ इस तरीके से ऊपर की तरफ मोड़ दिया जाता है। और ऊपर की तरफ मोड़ने के बाद आप देख सकते हैं कि थोड़ी-थोड़ी दूरी पर कुछ इस तरीके से steel को रखकर बहुत ही अच्छी तरीके से बेंडिंग वायर से बांध दिया जाता है। और बांधने के बाद आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से फाउंडेशन बनकर तैयार हो जाता है। और बांधने के बाद आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से फाउंडेशन जाल बनकर तैयार हो जाता है। और इस फाउंडेशन जाल को कुछ इस तरीके से फाउंडेशन के एरिया में रखकर उसके ऊपर कॉलम रखकर इसकी कंक्रीटिंग कर देते हैं और फाउंडेशन बनकर तैयार हो जाता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन उठता है कि यदि हम नॉर्मली घर बना रहे हैं तो घर बनाने के लिए फाउंडेशन में कौन सा steel जाल लगाया जाए। तो यदि हम इस टाइप के फाउंडेशन जाल की बात करें तो नॉर्मल वाले फाउंडेशन जाल का उपयोग आप नॉर्मल घर बनाने के लिए कर सकते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो मान लीजिए आपको फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर इस ऊंचाई का घर बनाना है तो उस सिचुएशन में फाउंडेशन की जो थिकनेस होती है वो ज़्यादा नहीं होती। ज़्यादा से ज़्यादा फाउंडेशन की जो थिकनेस होती है वो सिक्स इंच से लेकर नाइन इंच के बीच रखी जाती है। बहुत ज़्यादा मैक्सिमम हुआ तो नाइन इंच के ऊपर जाती है।
तो यदि आप नॉर्मल घर बना रहे हो तो नॉर्मल घर के फाउंडेशन में आप कुछ इस तरीके से बिल्कुल प्लेन वाले फाउंडेशन steel जाल का उपयोग कर सकते हैं, आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। बट वहीं यदि आप कमर्शियल घर बना रहे हो या फिर फ्लोर की ऊंचाई 3 से 4 फ्लोर आपको रखनी है तो उस सिचुएशन में आपको फाउंडेशन की मजबूती ज़्यादा से ज़्यादा रखनी होती है। तो फाउंडेशन को और भी ज़्यादा मजबूत और शक्तिशाली बनाने के लिए आप इस वाले फाउंडेशन जाल का उपयोग करेंगे, क्योंकि इसमें साइड साइड भी सरिये को बेंड करके लगा दिया जाता है, जिससे फाउंडेशन की टेंसाइल स्ट्रेंथ और भी ज़्यादा बढ़ जाती है और आपका फाउंडेशन ज़्यादा मजबूत होता है। तो यदि आप नॉर्मल 1 से 2 फ्लोर बना रहे हैं तो उस सिचुएशन में आप इस वाले फाउंडेशन जाल का उपयोग करिए, आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। बट यदि आप कमर्शियल या फिर 3 या फिर 4 फ्लोर स्ट्रक्चर बना रहे हैं तो उस सिचुएशन में फाउंडेशन को मजबूत बनाने के लिए आप कुछ इस तरीके के फाउंडेशन steel जाल का उपयोग करेंगे तो ये ज़्यादा बेटर है। तो उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कहां पर कौन से steel जाल का उपयोग करना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन उठता है कि फाउंडेशन में हमें कितने एम एम की steel का उपयोग करना चाहिए। तो फाउंडेशन में हमें 10 एम एम की steel का उपयोग करना चाहिए। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फाउंडेशन में 10 एम एम की steel का उपयोग किया गया है। नेक्स्ट, फाउंडेशन जाल बांधते समय हमें एक सरिये से दूसरे सरिये के बीच की डिस्टेंस कितनी रखनी चाहिए? तो एक सरिये से दूसरे सरिये के बीच की डिस्टेंस आपको 15 से 20 सेंटीमीटर के बीच रखनी चाहिए। और यदि हम यहाँ की बात करें तो यहाँ पर लगभग 20 सेंटीमीटर के आसपास रखी गई है। तो अभी के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि फाउंडेशन के लिए कौन सा steel जाल कहां पर उपयोग करना चाहिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। अभी के लिए बस इतना ही। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।